Hello friend, welcome to our YouTube channel call for knowledge. Friend, आज हम लोग इस वीडियो सीरीज़ में एक नया चीज़ देखेंगे। हम लोग जब भी mains का आंसर लिखते हैं तो उसमें आंसर लिखने से पहले या तो किसी स्कॉलर का व्यू लिखते हैं या तो किसी एक अच्छे कोट के साथ उस क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने कुछ Polity के इम्पोर्टेंट कोट्स बनाए हैं जो कि Polity से रिलेटेड जितने भी आंसर हम लोग फ्यूचर में बनाएंगे या करेंगे उसके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हमारा पहला कोट है राइट पे। Right are those condition of social life without no man can seek in general to be himself at his best. ये जो स्टेटमेंट दिया गया है लास्की के द्वारा दिया गया है। लास्की एक बहुत बड़े स्कॉलर थे। नेक्स्ट जो है वो डेमोक्रेसी पे है। डेमोक्रेसी पे अब्राहम लिंकन क्या बोलते हैं? Democracy is the government the of the people, by the people and for the people. Democracy का ये डेफिनेशन अब्राहम लिंकन ने बताया। नेक्स्ट है, नेक्स्ट डॉक्टर गार्नर का पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पे कुछ आ, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बनते हैं और ये अक्सर सवाल पूछे जाते हैं, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Parliamentary government is that system in which the cabinet is the immediately and legally responsible to the parliament. ये मैंने शॉर्ट में लिखा है पार्लियाम, तो जो मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान से और गौर <coughs> सॉरी <coughs> गौर फरमाइएगा। नेक्स्ट जो है वो डाइसी क्या है। डाइसी क्या बोलते हैं? All the rules which directly or indirectly affect the distribution of the sovereign power in the state make up the constitution of the state. ये आ, मतलब स्टेट के पावर के बारे में बताया जाता है डाइसी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो ब्राइस का है। Constitution is a set of establish established rules embodying and enacting the practice of government. Constitution का फीचर बताया गया है इसके लिए। एरिस्टोटल का नेक्स्ट जो है वो देखिए, वो भी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताते हैं। Constitution is the way in which the citizen who are the component part of the state and arranged in relation to one another. कितना बेहतरीन स्टेटमेंट है ये एरिस्टोटल का। नेक्स्ट जो है वो है हरमन फिनर का। Constitution is a system of fundamental political institution. Constitution का ही फीचर है ये भी। लेकॉक का है next, constitution is the form of government. अपने आप में ही गवर्नमेंट है।
मॉन्टेस्क्यू का है all inhabitants ought to have right to election of representatives except such as are in so mean situation as to be deemed to have no will of their own. ये इलेक्शन को पॉइंट, इलेक्शन का जो इम्पोर्टेंट, अ, एस्पेक्ट है उस पर फोकस कर रहे हैं। अरिस्टोटल का नेक्स्ट जो है फा-, father of science of politics in West, father of science of politics in West, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, ये एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशन के ही बारे में बोला गया है, इन्हों-, इन्होंने बोला है। नेक्स्ट जो है man is by nature a political animal, कितना बेहतरीन लाइन है ये। Man is a by nature a political animal and he who by nature and not by mere accident is without state और is either above humanity और benevolent. Okay, sorry, uh, ये बेलोवेलेंट नहीं है, ह्यूमैनिटी और बिलो इट है। I am so sorry, please correct कीजिएगा इसको। नेक्स्ट जो है अरिस्टोटल का फिर से स्टेटमेंट आता है स्टेट के बारे में। State came into existence for the sake of mere life but now it continue to exist for the sake of good life. अगर इसको हम फंडामेंटल राइट के पॉइंट ऑफ व्यू से करें तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है फंडामेंटल और डीपीएसपी करके। नेक्स्ट जो है प्रोफेसर बेकर का है human consciousness postulate liberty, liberty involves right, right demand the state. क्या बेहतरीन है ये लाइन। नेक्स्ट जो है वो इमैनुअल कांत का है father of the idealist, idealistic theory. अच्छा, इमैनुअल कांत को बोला गया ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो Hegel, state is a march of God upon earth. State का डेफिनेशन बताया गया है। इनफैक्ट कॉन्स्टिट्यूशन में भी स्टेट का डेफिनेशन बताया गया, लेकिन आजकल जो इलेक्शन का माहौल है इसमें स्टेट का डेफिनेशन पूछा जा सकता है और इस तरीके के सवाल आ सकते हैं mains में, इनफैक्ट इंटरव्यू में भी आ सकते हैं। तो ये सब पॉइंट्स जो है हमारे दिमाग में रहेगा, ये बिल्कुल हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट जो है मनुस्मृति का है, people were fed up with the anarchy and so God created the state for their protection. ये भी बहुत बढ़िया है। <coughs> I am so sorry. <coughs> ये कोविड का <laughs> इम्पैक्ट है। नेक्स्ट जो है Rousseau, man is born everywhere he is in chains. अब इसमें भी लॉजिक समझे कि मैंस जो है उनके पास क्या है, फ्रीडम तो है, लिबर्टी तो है, साथ क्या है कि एक बाउंडेशन है कि हमें किस तरीके से एक्ट करना है, किस तरीके से रहना है। जो भी फंडामेंटल राइट के साथ साथ कुछ हमारे ऊपर जो सीक्रेट इम्पोजिशन जो लॉज जो होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा, उसको ध्यान में रख के ये लाइन बनाया गया है। नेक्स्ट जो है रूसो का ही, theory of general will is given by, not, not given by, is given. Next जो है last, second last John Locke का है। First of all, all attempts to differentiate the state from government, nineteen century का ये स्टेटमेंट है ये जॉन लॉक का, जब यूरोप में रेनेसांस और रिफॉर्मेशन का टाइम चल रहा था तब की बात है ये, नॉट रेनेसांस, रिफॉर्मेशन और साइंटिफिक रेवोल्यूशन जब हो चुका था तब की बात है ये। जो लास्ट है वो है मैकियावेली का, निकोलो मैकियावेली। ये देखिए टाइमिंग इनका दिया हुआ है fourteen sixty nine to fifteen twenty seven. First of all, all seems to have employed the term state in political science. आप समझ चुके होंगे इसका मीनिंग, तब भी आप आ, मैं थोड़ा बता दूं, स्टेट का डेफिनेशन बता रहे हैं, स्टेट का इम्पोर्टेंस। तो स्टेट वाले क्वेश्चन पे हमें ये स्टेटमेंट और ये कोट से स्टार्ट करना होगा, ठीक है। तो कैसा लगा हम लोगों का आज का वीडियो, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कि आप हम लोग, आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करके और ढेर सारा प्यार देके कि हम लोग आगे से नेक्स्ट बहुत अच्छा अच्छा वीडियो बनाएं। और हमारा ये कंडीशन रहा है कि हम लोग दस मिनट के भीतर कहीं कोई वीडियो बनाएं, बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो, क्रिस्पी हो, शॉर्ट हो। Thank you so much.